Physiology of Respiration का ये सेकंड पार्ट है। इससे पहले वाले व्याख्यान में हम लोग जो है कार्बन डाइऑक्साइड के आंशिक दाब तक कवर कर चुके हैं। आज तीसरा पॉइंट ले रहे हैं, हाइड्रोजन आयन की सांद्रता, कंसंट्रेशन ऑफ एच प्लस। जैसे जैसे अम्लीयता बढ़ती है हीमोग्लोबिन की ऑक्सीजन के साथ बंधुता कम हो जाती है। इस कारण एच बी ओ टू का वियोजन वक्र दाहिनी तरफ विस्थापित हो जाता है। ऑक्सी हीमोग्लोबिन का जो वियोजन वक्र है, डिसोसिएशन जो कर्व है, वो दाहिनी ओर विस्थापित हो जाता है, क्योंकि कुछ एच प्लस हीमोग्लोबिन के कुछ अमीनो एसिड्स के साथ बंधित हो जाते हैं और परिणामतः हीमोग्लोबिन की संरचना परिवर्तित हो जाती है एवं इसकी ऑक्सीजन वहन करने की जो क्षमता है वह कम हो जाती है। पीएच का मान बढ़ने के कारण हीमोग्लोबिन की ऑक्सीजन के साथ बंधुता बढ़ जाती है एवं वक्र दाहिनी तरफ विस्थापित हो जाता है, जैसा कि आप लोग ग्राफ में भी देख रहे हैं। उसके बाद में फोर्थ पॉइंट है तापक्रम, टेम्परेचर। एक निश्चित परास में तापक्रम के बढ़ने पर हीमोग्लोबिन से ऑक्सीजन निर्मुक्त होती है। कोशिकाओं में उपापचय क्रियाओं के द्वारा उष्मा उत्पन्न होती है और उपापचयी रूप से सक्रिय कोशिकाओं में ऑक्सीजन की अधिक आवश्यकता होती है तथा अधिक ऊष्मा एवं अम्ल का उत्पादन होता है। अधिक ऊष्मा एवं अम्ल के कारण ऑक्सी हीमोग्लोबिन से ऑक्सीजन की निर्मुक्ति प्रेरित होती है। बुखार के समय इसी प्रकार के परिणाम उत्पन्न होते हैं। दूसरी तरफ हाइपोथर्मिया की स्थिति में उपापचय दर कम हो जाती है, जिससे ऑक्सीजन की कम मात्रा की आवश्यकता होती है। हीमोग्लोबिन से ऑक्सीजन कम मात्रा में निर्मुक्त होती है तथा वियोजन वक्र जो है बाईं ओर विस्थापित हो जाता है। उसके बाद में पांचों पॉइंट है बीपीजी अर्थात टू थ्री बाई स्पोरोफॉस्फोग्लिसरेट। यह पदार्थ आरबीसी में पाया जाता है और हीमोग्लोबिन की ऑक्सीजन के साथ बंधुता को कम करता है। साथ ही ऑक्सी हीमोग्लोबिन से ऑक्सीजन की निर्मुक्ति को प्रेरित करता है और बी पी बी जी जो है उसका निर्माण ग्लाइकोलाइसिस प्रक्रिया के द्वारा होता है। बीपीजी हीमोग्लोबिन के साथ बंधित हो जाने के कारण इसकी ऑक्सीजन के साथ बंधुता कम हो जाती है, अर्थात ऑक्सी हीमोग्लोबिन से ऑक्सीजन की निर्मुक्ति बीपीजी की मात्रा के समानुपाती होती है। कुछ हार्मोन्स हैं जैसे थायरोक्सिन है, एपिनेफ्रिन है, टेस्टोस्टेरोन आदि के द्वारा भी बीपीजी के निर्माण की दर को प्रेरित किया जाता है और पहाड़ों में जो प्राणी रहते हैं उनमें बीपीजी का स्तर अधिक होता है। उसके बाद में अगला पॉइंट है हीमोग्लोबिन की मात्रा में प्रकार।
रुधिर के द्वारा ऑक्सीजन के वहन की क्षमता आरबीसी में उपस्थित हीमोग्लोबिन की मात्रा के समानुपाती होती है और जो फीटल हीमोग्लोबिन है एचबीएफ, वो वयस्क हीमोग्लोबिन अर्थात एचबीए से संरचनात्मक रूप से भिन्न होता है और फीटल जो एचबी है उसकी ऑक्सीजन के साथ बंधुता एचबी अडल्ट की तुलना में 30% अधिक होती है। अर्थात बच्चों में जो उनकी हीमोग्लोबिन है उसमें वयस्क की तुलना में ऑक्सीजन के साथ बंधुता जो है उसको धारण करने की जो क्षमता 30% अधिक होती है। उसके बाद में तीसरा पॉइंट आता है ऊतकीय श्वसन, टिश्यू रेस्पिरेशन। ऑक्सी हीमोग्लोबिन के वियोजन से उत्पन्न O2 कोशिकाओं में खाद्य पदार्थ के ऑक्सीकरण में काम आती है और ऑक्सीकरण से CO2, H2O एवं ऊर्जा की उत्पत्ति होती है। और ऊर्जा की प्राप्ति के लिए जो कोशिकाओं में होने वाला श्वसन है उसको ऊतकीय श्वसन कहते हैं, टिश्यू रेस्पिरेशन कहते हैं। और इसको सामान्य रूप से जो है समीकरण के द्वारा भी हम प्रदर्शित करते हैं। और यह है C six H twelve O six plus six O two is equal to six C O two plus six H two O plus energy. और जो ऊतकीय श्वसन में होने वाली रासायनिक क्रियाएं उनको दो श्रेणियों में बांट सकते हैं। एक एनारोबिक फेज होती है, अवायवीय प्रावस्था होती है जो ऑक्सीजन की अनुपस्थिति में होती है और ये प्राय ग्लाइकोलाइसिस के रूप में होती है। और दूसरी है एरोबिक फेज या वायवीय प्रावस्था और ये प्राय ऑक्सीजन की उपस्थिति में होती है और ये क्रियाएं जो है एक साइक्लिक रूप में होती है जिसको क्रेब्स साइकिल कहते हैं, क्रेब्स चक्र कहते हैं। उसके बाद में है अगला पॉइंट, रुधिर द्वारा CO2 का परिवहन, transport of carbon dioxide by blood. कोशिकाओं में उपापचय क्रियाओं के फलस्वरूप कार्बन डाइऑक्साइड बनती है, हमको पता है, और उसका तनाव अधिक होने के कारण ये विसरण से रक्त में आ जाती है। और रक्त में जो है CO2 का परिवहन तीन रूप में होता है। पहला है भौतिक विलयन के रूप में, और दूसरा जो है कार्ब अमीनो यौगिकों के रूप में, और तीसरा जो है बाइकार्बोनेट के रूप में। सबसे पहले देखते हैं भौतिक विलयन के रूप में। CO2 की 10% मात्रा भौतिक विलयन के रूप में ट्रांसपोर्ट होती है। यदि CO2 की संपूर्ण मात्रा का परिवहन H2CO3 के रूप में हो तो रक्त का पीएच का जो मान है 7.4 से घटकर 4.4 हो जाता है, अर्थात रक्त अम्लीय हो जाता है। यह स्थिति प्राणियों के लिए घातक होती है। अतः CO2 की केवल 10% मात्रा ही भौतिक विलयन के रूप में ट्रांसपोर्ट होती है और इससे अगर अधिक होती है तो वो शरीर के लिए, प्राणी के लिए घातक होती है। सेकंड है कार्बामिनो यौगिकों के रूप में, in the form of carbamino compounds. संपूर्ण CO2 की टेन परसेंट मात्रा जो है कार्बामिनो यौगिकों के रूप में ट्रांसपोर्ट होती है। इस प्रकार से हम देखते हैं, इस प्रकार कुछ जो है सी ओ टू एच बी के एन एच टू समूह के साथ क्रिया करके कार्ब अमीनो हीमोग्लोबिन का निर्माण करते हैं। सी ओ टू देखो किस किस रूप में इस प्रकार के यौगिक बना सकती है। एक तो सी ओ टू प्लस प्रोटीन, ये जो है एन एस सी ओ एच बना सकते हैं, और दूसरा है C O two plus H B N S two, ये जो है H B N S C O H बना सकता है, अर्थात कार्ब अमीनो हीमोग्लोबिन का निर्माण इस प्रकार से हो सकता है। तीसरा जो है बाइकार्बोनेट्स के रूप में, in the form of bicarbonates, C O two की 80 परसेंट जो मात्रा है एन ए तथा के बाइकार्बोनेट्स के रूप में ट्रांसपोर्ट होती है, और सी ओ टू का परिवहन आरबीसी तथा प्लाज्मा में बाइकार्बोनेट्स के रूप में होता है। पहला इसमें पॉइंट है कि आरबीसी में किस प्रकार से सी ओ टू का परिवहन होगा। तो कार्बन डाइऑक्साइड आरबीसी में प्रवेश करती है तथा इसमें उपस्थित जल से कार्बोनिक एनहाइड्रेज एंजाइम की उपस्थिति में क्रिया करती है और एच टू सी ओ थ्री बनाती है और जल्दी ही डिसोसिएटेड हो जाता है। दूसरा है प्लाज्मा के रूप में, प्लाज्मा में प्लाज्मा में तीन विभिन्न क्रियाओं के द्वारा सी ओ टू का परिवहन होता है। पहला है फास्फेट बफर के द्वारा, दूसरा है प्लाज्मा प्रोटीन के द्वारा और तीसरा है क्लोराइड विस्थापन के द्वारा। पहला फास्फेट बफर के द्वारा क्षारीय सोडियम फास्फेट प्लाज्मा में उपस्थित एच टू सी ओ थ्री के साथ संयोजित होकर N A S C O three बनाते हैं। दूसरा है प्लाज्मा प्रोटीन के द्वारा। प्लाज्मा के अधिकांश प्रोटीन एन ए के साथ संयोजित होते हैं और एच टू सी ओ थ्री के साथ क्रिया करके एन ए सी ओ थ्री का निर्माण करते हैं। और तीसरा बिंदु इसमें आता है क्लोराइड विस्थापन द्वारा। आरबीसी में कार्बोनिक एनहाइड्रेज एंजाइम पाया जाता है और इस एंजाइम की उपस्थिति में कार्बन डाइऑक्साइड जल के साथ क्रिया करके कार्बोनिक अम्ल बनाती है और ये कार्बोनिक अम्ल के एच बी से क्रिया करके के एच सी ओ थ्री तथा एच एच बी बनाता है। इरिथ्रोसाइट्स की जो झिल्ली होती है C L minus H C O three minus के लिए पारगम्य होती है, लेकिन धनायन जो है एन ए प्लस और के प्लस जो होते हैं उनके लिए अपारगम्य होती है। और इन परिस्थितियों में सी एल माइनस प्लाज्मा से आरबीसी में तथा H C O three minus ion जो है आरबीसी प्लाज्मा में प्रवेश करते हैं और आरबीसी में C L minus ion K plus के साथ उदासीनीकृत हो जाता है, जबकि H C O three minus plasma में एन ए साथ के संयोजित होकर N A C O three बनाता है। और ये संपूर्ण परिघटना जो है क्लोराइड शिफ्ट या हैमबर्गर परिकल्पना कहलाती है, हैमबर्गर इफेक्ट कहलाती है, जो प्लाज्मा द्वारा अतिरिक्त सी ओ टू को N A C O three के रूप में ट्रांसपोर्ट करने के लिए विशेष प्रकार का ये मैकेनिज्म होता है।
उसके बाद में कार्बन डाइऑक्साइड का वियोजन वक्र और अंत में आता है श्वसन सतह पर CO2 का विस्थापन। सर्वप्रथम विंटन एवं बेलिस जो साइंटिस्ट है 1955 ने रक्त में उपस्थित CO2 की संपूर्ण मात्रा CO2 के आंशिक दाब के मध्य वक्र द्वारा CO2 के वियोजन या डिसोसिएशन को प्रदर्शित किया है। यह चक्र ऑक्सीकृत एवं अनाक्सीकृत रुधिर के लिए अलग अलग होता है, क्योंकि ऑक्सीकृत रुधिर में O2 की मात्रा CO2 की मात्रा तुलनात्मक रूप से कम पाई जाती है और यह प्रभाव बोर प्रभाव से थोड़ा मिलता जुलता होता है। और बोर प्रभाव के अनुसार CO2 की मात्रा बढ़ने से ऑक्सीजन वियोजन वक्र दाहिनी तरफ़ विस्थापित हो जाता है, अर्थात कोशिकाओं को अधिक ऑक्सीजन उपलब्ध हो जाती है। रक्त में CO2 की मात्रा बढ़ने के कारण ऑक्सी हीमोग्लोबिन एवं हीमोग्लोबिन का साम्य जो है तनु अम्ल HB की ओर अग्रसर हो जाता है। इस कारण अति शीघ्रता से O2 उपलब्ध होती है और यही जो है CO2 dissociation curve में दिखाया गया है। शरीर में कार्बन डाइऑक्साइड का वास्तविक वियोजन वक्र, आप लोग अगर ग्राफ देखेंगे तो ये वहाँ पर बताया गया है कि ए से वी बिंदुओं के द्वारा जो वक्र होता है उसके अकॉर्डिंग होता है। ये इस वक्र का मैं फोटोग्राफ भी आपको डाल दूँगा। और लास्ट जो पॉइंट है वो है श्वसन सतह पर CO2 का निष्कासन, release of CO2 at the respiratory surface. ऊतकों से फेफड़ों तक CO2 का परिवहन कार्बोनिक अम्ल, कार्बन अमीनो यौगिक और बाइकार्बोनेट्स के रूप में होता है, जैसा कि हमको पता है। पल्मोनरी कोशिकाओं से कूपिकाओं की तुलना में CO2 का आंशिक दाब जो है अधिक होता है, इस कारण CO2 रक्त से फेफड़ों की कूपिकाओं में विसरित हो जाती है और श्वसन सतह पर CO2 के सभी बंधित उत्पाद वियोजित हो जाते हैं तथा CO2 निर्मुक्त हो जाती है। और CO2 जो है निर्मुक्त होती है उस वो तीनों जो अभिक्रियाएं वो निम्न प्रकार से हो सकती है। एक तो कार्बोनिक एनहाइड्रेज एंजाइम की उपस्थिति में H2CO3 जो है वो CO2 plus H2 में कन्वर्ट हो जाता है। दूसरा जो है NaHCO3 जो है Na plus HCO3 minus में कन्वर्ट हो जाता है। और तीसरा जो है टू NaHCO3 जो है ये Na2CO3 plus H2 plus CO2 में कन्वर्ट हो जाता है। और इसके अलावा H B N S C O H जो है वो H B N S two और सी ओ टू में कन्वर्ट हो जाता है। इस प्रकार से ये कार्बन डाइऑक्साइड निर्मुक्त हो जाती है। और इस प्रकार से ये जो फेफड़ों में सी ओ टू आती है उसको हम लोग बहिःश्वसन के द्वारा फिर शरीर से बाहर निकाल देते हैं। तो इसी के साथ ये टॉपिक कंप्लीट होता है। Thank you.